नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका यूटूब चैनल अपरेंटिसिप इंडिया अड़ा में दोस्तों रेलवे की नई भरती 2023 में आने वाले इसके बारे में पूरा डिटेल वाई चर्चा करने वाले है जो आरारसी रेलवे गृूपडी वैकंसी 2023 में आने वाले है उसके बारे में पूरा डिटेल वाईज देखने वाले है नोटिपिकेशन और इसमें जो रेलवे से अपरेंटिस से करते हैं उनको क्या-क्या छूट मिलता है और कोर्स कम्प्लिटेड एक्ट अपरेंटिस को आयू में छूट क्या मिलेगी और जो उनको नोटिपिकेशन देखने वाले हैं जो रेलवे की नई वेकंसी 2023 में आपकी मार्च अपरेल में आने वाली है फरवरी से ही आपका यहां पर नोटिपिकेशन देखनों को मिल जाएगा तो इसके बारे में पूरा डिटेल में चर्चा करने वाले हैं तो अगर आप अभी तक यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और सेर कीजिएगा दोस्तों दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं कि यहां पर जो रेलवे ग्रूपडी की नई वैकंसी आने वाली है यहां पर देख सकते हैं और यह जो आपको लेवल वन पोस्ट के लिए देखनों को मिलेगा इसमें जो बैकंसी है वो दस परसंट सीटों पर फार्म भर पाएंगे और जो टैन प्लस आईटिया या टैन प्लस एनसी साटिपिकट आप लोग इसके पहले चांते होंगे आप लोग 2019 में यह और अठारा में भी चीज़े लगाई गए थी फिर इसको जब प्रोटेस्ट हुआ था इसके दौरान वहां पर विहार और उत्तरप्रदेस में तभी चीज़े हटा लिए गए थी मिनिस्ट्री आफ रेल्वे के तरफ आगे जो वेकंसी आएगा उसमें कांटिन्यूस कर दिया जाएगा तो इसी के रिकार्डिंग उन्होंने एक नोटिफिकेशन भी पब्लिस किया था इसके लिए हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था तो आइस पर भी बात करेंगे क्योंकि इस बार जो वेकंसी आएगा उसमें 80% सीटे पर भी जो हैं उसमें 10 प्लस आईटे और 10 प्लस एनेसी लगाए गया है बाकि 20% सीटे जो पहले भी जो वेकंसी थी उनमें भी दसमी वाले को मौका दिया गया था दोजार अठारा वाले में वेकंसी में जो रेल्वे ग्रूपडी की 62,000 वेकंसी आई थी उसमें तो और इसके बाद एक लाग जो वेकंसी आई तो ग्रूपडी में उसमें भी दसमी को ही मौका दिया गया था यानि उसमें सभी को तीनों को दे दिया गया था 10 को मौका दिय तो इसमें आप देख सकते हैं यहां पर जो रेल्वे से कॉर्स कंप्लिटेट अक्ट अप्रेंटिस होते हैं उनके लिए क्या बेनिफिट मिलेगा उसके बारे में आपको भी दिखाते हैं तो जो उनका करना पड़ता है और इस बार उनका खतम कर दिया जाता है और इस बार उनका खतम कर दिया है जो रेल्वे ग्रूपडी 2019 की भरती है और इनको मिनमाम क्वालिफिकेशन मार्क्स जो 30-40 वाला क्रेटिरिया रखा गया था इसमें उनको सीवीटी सीवीटी प्लस यनसीवीटी का जोड़ के वनवाई थार्ड अब लाना पड़ता है यनसीवीटी का जो सेटिफिकेट है उसके यनवाई थार्ड को जोड़कर ही मेरिट बनाई जाती है तीस-चालिस वाला क्रेटिरिया उनको फूलफिल करना पड़ता है यूर औ और EWS Candidate को यहां पर बताए गया था देख सकते हैं और इसके बाद यह CST Candidate को जो उनके लिए यहां पर बताए गया था तीस नमबर रखा गया था यूर EWS Candidate के लिए जो नान के लिए लेयर से संब्धित हैं उनके लिए तीस नमबर है और जो EWS Candidate है उनके लिए यहां पर तीस रखा गया है और यह जनरल OVC के लिए चालिस का मिनमुम् क्वालिफाई मार्क्स क्रेटरिय रखा गया था वो उनको जोड़के लाना है यह चीज़े आप इस बार बिष्टार भी होते हूं उनके दोरा भी यहांपर दोजार अकटारा में नोटिफिकसन क्या गया था फिर उसको रिमूब कर दिया गया था वैकंसि की रिंच में है इस ए french सरकार के establishment होते हैं या उनके यहां पर 9.8 लाग पद खाले हैं यानि यह आज के टेट में जो नोटी समाचार पतिकों में प्रकासित किया गया आप यहां पर देखेंगे 15.12.2022 का यह नोट पेपर है दैनिक भासकर में पब्लिस किया गया है यहां पर देखेंगे भागलपू कह सकते हैं 10 लाग वेकंसी खाले है जो आप देख सकते हैं हर मन्त्राले की डाटा यहां पर प्रॉइट की गए यहां यहां पर आहां पर दीख सकते हैं क्यों रीलवे में नौशल नौश्ट्र संचय को अदो यह चीज जब प्रदान मंत्री तरफ से दसलाग रोज़गार के बारे में किया गया था, इसका फीडियो मैं उपलूड किया है, आप महां पर भी चैनल पर किलिक करके देख सकते हैं, तो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, यह जो 2019 की और 2018 की जो vacancy आई थी उसमें क्या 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 qualification रखा गया था, अब बात करते हैं qualification के बारे में, आप यहाँ पर 2018 की notification है, यह detail wise notification जब publish किया गया था, तो उसमें ITI अनिमार कर दिया गया था, ऐसा आप लोग देख सकते हैं, इसको जैसे नीचे स्क्रोल करेंगे तो आप यहां पर जैसे देखेंगे तो यहां पर यह बैकंसी उनका 62,000 बैकंसी के बारे में बताए गया था जब 2019-2018 में बैकंसी आई थी यहां पर देख सकेंगे 62,907 पोश्ट पर बैकंसी आई थी जिसमें CCA वालों कंडिडेट के है दो यहां पर जांटीख सकते हैं यहां पर ओपर से देखेंगे 63 आई तयेश नंबर बोस्टक या यहांपर यहां पर भी 75-80% सीटे पर आप्रेंटिस को अनिवार कर दिया गया तरस प्लस आपकी जो एने सी होती है उसको अनिवार कर दिया गया था 2018 की वैकेंसी में और यहां पर और यहां पर बात करें तो लगवक यहां से 25-20% सीटों पर ही वह आई आई टाइ या अथ ≠ ranked को अर्याथ यह अध्र Klein को अध्रिया गया थे यहां पर देख सकते हैं कैसले क्युर्षा कर देख सकते हैं यह धोको भी 50-20% मोंसेवार के और इसके चलते वीवाद हो घ्星 2019 अठारा में जो बिहार और यूपी के कुछ हिस्सों में इसका बहुत ज्यादा उप्रद्रों मच गया था जिससे वज़े से मिनिस्ट्री आप रेलवे ने इसको हटा लिया था इसके बाद उन्होंने एक नोटिस जारी किया था आप यहां पर देखेंगे तो अभी भी आपक रेल्वे साइथा करेंगे आप यहां पर यहांपर नीचे नोटिपिकेसन पॉब्लिस किया गया है अब यह यहांपर नोटिस मीन Mention किया गया है कि यह 2018 2019 की जो March में वेकंसी आई थी में उसी में इसको बिंट्रो कर लिया गया ता यानि रीमोब करें लिया गया था यह टंपरेशी था अब आगे आने वाली बैकंसी में इन्होंने यहाँ पर बता दिया गया कि 15.6.2019 के बाद से जो भी लेवल 1 की पोफ्ट आएगे उसमें मिनमम क्वालिफाई क्वालिफिकेशन जो रखा गया आएगा वह दस प्लस आईटेई वह दस प्लस एनसी होना चाहिए यह निमार कर दिया गया है यहां पर मेंशन कर दिया गया था यह चीज़े आप देख सकते हैं और इसके बाद यहां पर भी यह जो बैकं जए दो 2019 को सब्सक्राइब पर यहां पर यह अपर एक लिए गया गया ही तह comment पर बीस हजार पोस्ट रिजर्वरेशन दिया गया था जो रेलवे से कोर्स कंप्लिटेड एक्ट अप्रेंटिस होते हैं उनके लिए यहां पर मेंशन किया गया था टोटल वाइकंसी एक लाग तो इनको बेनेटिस मिलता है कि इनको यू में छूट दी जाती है आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर देखेंगे तो उनको फ्सक्रिया के बारे में यहां सकतлем लिए न households से भी अफ्रेंटिस किकिया है तो आपको यहां पर एज में आपके बराबर आपको छूट दी जाती है और प्लस आपको वहां पर जैसे जनरल कंडिडेट के लिए 33 एर एज होता है तो उनमें जितने और यहां पर यहांपर 33 एयर जनरल को 36 एर आपकी जो ओविसी नान किमलियर हैं उनके लिए 38 एर आपको जो यस्टी एस्टी कंडिडेट हैं उनके लिए आप मेंसन किया गया है पर 10 नंबर पर आप देखेंगे तो आपको यहां पर यह भी बताएगा है कि अगर आप 25 एर से पहले आपने अपरेंटी सिप कॉर्स कंप्लिट किया है तो आपको यहां पर अलग से छूट देखनों को मिलता है यहां पर आपको जो अलग से छूट दिया जाएगा उप 35 तो अपर आपने फारेंटिस ने से पहले पूरा कर लिए तो आपको यह वाली छूट मिलेगी और यहां पर जो रेलवे से अप्रेंटिस से पहते हैं उनके लिए यहां पर 2019 की वेकंसी जो आई थी उसमें भी यहां पर मेंशन किया गया था कि उनको जो पर मिंसन किया गया है तो आप यहां पर भी देख सकते हैं यह चीज़े यहां पर भी मिंसन किया गई है यह वाला आप नोटिस देखेंगे तो यहां पर वान थार्ड वेटेज दिया जाएगा और आपको जो पीटी होता है आपको डारेक्ट आपके सीवीटी के बाद आपको डीवी के लिए बुलाए जाएगा यह चीजे यहां पर बताए दिया गया है आपकी जो merit बनती है यहां पर क्योंकि 2018 की जो vacancy आई थी railway group D में वहां पर जो 2018 में vacancy थी उसमें 30 और 40 criteria रखा गए था जिसमें जो CCN railway candidate हो जो minimum qualified marks नहीं लिया पाए था 30-40 वाला criteria fulfill नहीं कर पाए था तो इस वज़े से vacancy vacant रह गए थी तो इसके बाद यहां पर जो high power committee गटिट की गए थे जो 2019 में विवाद होने के बाद तो high power committee के द्वारा यह report दिया गया था उसी के आधार पर amendment किया गया था तो इसमें amendment में आपको जो आपका CBT होता उसमें आपका CBT ग्याम प्लस आपकी 1 by 3rd आपको 30 और 40 वाला criteria आपको होना चाहिए 30 और 40 वाला marks जोड़के बनाया जाएगा यह चीचे बताए गया है इधी के आधार पर आपकी सिलेक्शन होने वाले यहां पर इसके रिकार्डिंग भी एक notification यह पब्लिस किया गया था आप देख सकते हैं यहां पर देखेंगे तो यह च्छा बारा दोजार बाइस को ही अभी latest notification पब्लिस किया गया था इसमें भी यह 30-40 वाला criteria यहां पर mention किया गया है यह अनिमार कर दिया गया है सभी के लिए और यहां पर बताया गया है कि जो CCA इनके लिए जो बताया गया है कि इनको आपको CVT प्लस आपकी जो CVT ग्याम है और इवन भाइ 30-40 लाइंग लाना है और आपका तभी आपका merit बनाया जाएगा यह चीज़े यहां पर बताया गया है और यहां पर बताया गया कि जिसका 30 और 40 से कम है उसका प्रस्टाइज और नर्मलाइज नहीं किया जाएगा यह चीज़े मेंशन कर दिया गया यानि जो CCN रेलवे कंडिटेट है अगर वह भी कर 30-40 से कम लाते हैं तो उनका प्रस्टाइज और नर्मलाइज नहीं हो अगर आपका 30-40 बनता है तो आपको इसलिए आपको य नहीं तो आप दूसरा वीडियो लाओंगा इसमें डीवी में आपको क्या-क्या लाइक के जाना है वह सब चीज़े वह अपलोड कर दूँगा आप वहां पर देख सकते हैं पिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो पेह चेक कमेंट बाक्स में मिंसन कीज़ेगा टोटली आपके help and reply की जाएगी और नए वेकंसी की जो March और अप्लेयल में आने वाली है वो जल्द ही आपको यहां पर March में आपको देखने को मिल जाएगी कि 801 प्लस बैकंसी आने वाले है केवल गुरूबडी की बैकंसी है जिसमें आई टी और नसी वाले को बहुत अच्छे अपरचुन्टी है क्योंकि इसमें 80% सीटे अनिवार कर दिये गई हैं इनहीं से फुल्फिल किया जाएगी 20% सीटे पर ही केवल दासी वी आले कंडिड सकते हैं यह चीज़ें यहां पर देख सकते हैं इसके लिए जो रेल्वे से अपरेंटी सिख परते हैं उनके लिए बहुत अच्छे प्रचुन्टी और अधर कंडिड के वही यहां पर मौका देखनों को मिल जाएगा धन्यवाद कीप अन्टच